नमस्कार बीटिफुल हमेशा हिंदी चानल में मैं किरिन आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बताऊंगी रातो रात जो दो मुहें बाल होते हैं उन्हें किस तरह से आप खतब कर सकते हैं वैसे तो दो मुहों बाल होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं जैसे कि धूल, मिटी, प्रोशिन या फिर बार बार शांपू को चेंज करना या फिर आप अपने बालों का सही से देख भाल नहीं कर दे या फिर बालों में बहुत जादा ड्राइनेस हो गई है पर दोस्तों आज मैं आपको कुछ असान से घरेलू उपायर बताऊंगी जो की काफी असरदार है तो चलिए इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे पर अगर आप मुझे पहली बात देख रहे तो सबसे पहले मेरे चानल के लिए सबस्क्राइब कर दीजिए और उसके बाद इसके लिए आपको एक पका हुआ कच्छा केला लेना है उसके बाद एक से दो चम्मच दही लेना है दो से तीन चम्मच गुलाब जल लेना है और कुछ नीमबू के रस की बूंदे लेनी है इन्हें अच्छे से मिक्स करके दू मोह बालों पर लगा लीजिए और लगवग आदे घंटे के बाद अपने बालों को धोलीजिए ऐसा करने से आपको पहली ही बार में आपके दो मुहें बाल कम दिखेंगे इसके बाद मैं आपको दूसरा उपाई बताती हूँ जो काफी यूसफुल है इसके लिए आपको चाहिए ऑली वॉइल ऑली वॉइल भी हमारे बालों के दो मुहें बालों को खतम करने में काफी मददकार होता है इसे हलका गुंगुना गरम कर लीजिए और इसके अंदर नीमु के रस को मिला लीजिए उसके बाद अपने बालों को सबसे पहले गिला कर लीजिए और उसके बाद अपने बालों पर इस तेल को लगा कर आदे घंटे के लिए छोड़ दीजे या फिर आप थोड़े जादा घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं और उसके बाद अपने बालों को किसी हरबल शांपू से शांपू कर लीजे ऐसा करने से भी आपके बालों पर जितने भी दो मुहे बाल है वो चले जाएंगे इसके बाद दोस्तों मैं आपको बहुती असान तरीका बताती हूँ इसके लिए आपको चाहिए दही और शहर दोनों को अच्छे से मिला लीजे और इसे अपने दो मुहे बालों पर लगा लीजे और उसके बाद आदे गंटे के बाद अपने बालों को धूलीजे ऐसा करने से भी आपके दो मुहे बाल जो है निकल जाएंगे तो दोस्तों ये थी कुछ असान से घरेलू असरदार उपाय दो मुहे बालों को रातो रात निकालने के लिए इन उपायों को पक्का करके देखिएगा आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो दोस्तों मैं आश्र करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे और अगर आप चाहे तो अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक, ट्वीचर और वाटसब पे भी इस वीडियो को शेयर कर सकते है मैं आपको मिलूगी और एक ऐसी मत्वोपुर्णा वीडियो के साथ तब तर के लिए धन्यवाद